दोस्तों, Ambition edu group में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज का हॉट टॉपिक में से एक आई फ्लू। आई फ्लू जो आंख उठना, conjunctive eye जो अभी बहुत ही फैला हुआ है, ये कैसे होता है क्या और किन किन वजहों से होता है? तो ये होता है, लोग तो कह रहे हैं कि चंद्रयान थ्री जो उड़ा है ना, जब से चंद्रयान थ्री, आपने सुना होगा चंद्रयान थ्री, वो जब से वो लॉन्च किया गया है तभी से आई फ्लू जो है ना बहुत पकड़ लिया। ये ये क्या होता है, ये आँख है भाई, ये आँख है, ये आयरिस है, ये कंजक्टिव जो ये वाइट कलर का है ना, ये देखो ये वाइट वाइट चारों तरफ मालूम देता है, इसी को कहते हैं कंजक्टिवा। कंजक्टिवा ये वाइट वाला, इसी में धीरे धीरे पिंक या लाल होता चला जाता है, पिंक या लाल, इधर से इधर से इधर से भी आपका लाल, ये लाल होगा, लाल होगा। और बोलता है लोग कि ये आई फ्लू हो गया है या आँख उठ गया है कॉमनली ये, या conjunctive eye इसे कहते हैं। तो ये कैसे फैलता है? ये चंद्रयान थ्री के लॉन्च से ऐसा कुछ नहीं हुआ है, लोग सारे बोल रहे हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। ये बिहार में भी बहुत तेज़ी से फैल रहा है, मुंबई में लगभग 20 परसेंट लोग इससे क्षतिग्रस्त हैं मुंबई में, एंड दिल्ली में भी इसका बहुत सारे आंकड़े निकाले जा रहे हैं। और चंद्रयान जहां से लॉन्च हुआ उस एरिया में कुछ भी नहीं हुआ है, इस साइड में हो रहा है। इसका कारण क्या है, आइए जानते हैं कारण। तो ये मानसून में जो है ना, जो एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी बढ़ जाता है, ह्यूमिडिटी जब बढ़ता है तो ये वायरस, बैक्टीरिया, एलर्जी वगैरह इसमें होने लगता है। तो वायरस और बैक्टीरिया के लिए जो है, वायरस और बैक्टीरिया को ये ह्यूमिडिटी एयर में, ह्यूमिडिटी एयर कैसे होता है, ह्यूमिड, ह्यूमाइड, तो ये जो बारिश होता है, फिर गर्मी होता है, फिर भाप बनता है, ये एटमॉस्फेयर में बहुत ज़्यादा वाटर नमी हो जाती है, उसी को नमी वायु कहते हैं, ह्यूमिडिटी एयर। उसमें वायरस और बैक्टीरिया बहुत तेज़ी से क्या करता है, ग्रो करता है, बढ़ता है और फिर लोगों को इन्फेक्ट करता है। तो इसी कारण से आपका ए, आई फ्लू, आई फ्लू हो रहा है। किसके वजह से आई फ्लू हो रहा है? तो ये वायरस, बैक्टीरिया एंड एलर्जी के वजह से हो रहा है, एलर्जी के वजह से हो रहा है। किससे किससे? वायरस। अब ये क्या है, लोग दिन में चश्मा लगा लेते हैं और तो ठीक है, रात में भी चश्मा लगा लेते हैं, क्योंकि उठना या आई फ्लू जो हो रहा है किसकी, ये चंद्रयान थ्री के लॉन्च से नहीं हुआ है, चंद्रयान थ्री के लॉन्च से नहीं हुआ है, ये वायरस बैक्टीरिया एंड एलर्जी से। तो वायरस कैसे पनपता है आप लोग जान चुके हैं कि वायरस पनपता है बारिश के दिन में, मानसून में बारिश होता है और फिर गर्मी होती है और एयर में वायु हो जाता है, नमी वायु हो जाता है, ह्यूमिड ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, जिसके कारण वायरस बैक्टीरिया बहुत तेज़ी से बढ़ बढ़ने लगता है और जो आंखों पर इन्फेक्ट कर रहा है। एलर्जी की वजह से क्यों लाल होता है? एलर्जी के मतलब धूल कण वगैरह, कई लोगों को धूल कण से एलर्जी होता है, कई लोगों को फ्लावर वगैरह जो पोलेन होता है ना वो पड़ने से, तो उस सिचुएशन में आपको चश्मा वगैरह लगा के रखेंगे तो चश्मा पहनेंगे तो जो आता है आगे से धूल कण वो रुकेगा। और ये कंजक्टिवा जो है ना वाइट वाइट वाला, वो जो इसका लक्षण क्या है कि आपको आई फ्लू हो गया है, ये लक्षण को जांच करने के लिए भी अभी बताएंगे। और ज़्यादा हो जाएगा तो आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। ये नहीं कि ये वीडियो देख लोगे अपने से कानूनची कर लेना और फिर बोलना आप ही तो बताए थे सर कि आई फ्लू इसकी वजह से रुक जगह। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। आप एलर्जी का पता हो गया, पोलन ग्रेन, पोलन की वजह से, धूल कण की वजह से बैक्टीरिया कैसे होता है वो आपको पता चल गया। और आंख जो होता है लाली, लाली कैसे होता है और आई फ्लू कैसे पकड़ा जाएगा, तो आपके आंखों में सूजन होगा, लालीपन बढ़ जाएगा धीरे धीरे। ये जो लाली है ये लालीपन बढ़ जाएगा, लालीपन बढ़ता जाएगा और आंख में थोड़ा थोड़ा दर्द होगा। और जब रात को सोएंगे तो आंख सट जाएगा आपका, जो होता है ना, फिर उसे गर्म पानी वगैरह से आंख खुलता जल्दी नहीं, दिखने में धुंधलापन थोड़ा थोड़ा दिखेगा, है ना, बलरी टाइप का, बल, बलरी बलर जो करते हैं ना मोबाइल में जैसे एकदम, तो वैसा टाइप का हो जाता है इसके, इस बीमारी से, आई फ्लू से। जब ये सब लक्षण आपको आ जाएगा तो आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा दोस्तों, तो डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। ये चंद्रयान थ्री का कोई भी लक्षण नहीं है, किस कोई भी कारण नहीं है, आपको पता चल गया। और ये दो चार दिन में, लगभग दस दिन आपको परेशान करेंगे, बहुत बड़ा बीमारी नहीं है ये। बट आई फ्लू से बचने के लिए क्या करेंगे, बचाव क्या होगा आई फ्लू से बचाव, आई फ्लू का बचाव क्या होगा, आई फ्लू से बचना क्या, कैसे बचेंगे? तो आई फ्लू जैसे आंख मलता है, जिसको आई फ्लू जहाँ तहाँ बैठ गया, अब फिर आप उससे जाके हाथ मिला लिया, बाहर गए, कुछ छू लिया, इधर उधर गए, कहीं बैठ गए, जिसको आई फ्लू है उससे कांटेक्ट, आँख के देखने से नहीं होता है, कुछ इसका लिमिट होता है, रेंज, उस रेंज में नहीं आना। अगर सट के देखेंगे तो ऑटोमेटिक आपको फैल जाएगा। तो इसे दूरी बना के रखना है जिसको आई फ्लू है।
हाथ वगैरह नहीं मिलाना है और फिर घर जाना है। जैसे तो हाथ थोड़ा प्रिकॉशन लेना पड़ेगा, तब जाके इससे आप बचे रहेंगे। और चश्मा पहनना इसलिए ज़रूरी है, आँख देखने से दूर से कुछ नहीं होता है। आँख का नक्शा वगैरह जिसको दूर से हो गया तो देखने से कुछ ऐसा पटता नहीं है। मगर ये पटने वाला बीमारी है वो कांटेक्ट से, जब नज़दीक से कांटेक्ट रहेंगे, हाथ मिल जाएगा वगैरह वगैरह से। ये हुआ आपका आई फ्लू प्रॉब्लम और सॉल्यूशन दोनों मिल गया है दोस्तों। आप इस इस इंफॉर्मेशन को कैसा लगा है मैसेज करेंगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते जाना दोस्तों। Thank you very very much.